हाई दिसे संकल्ट जोरी फिम अनिटिक रुक्षितर और आज हम लोग स्टार्ट कर रहे एक नए सीरीज जहां पर हम यह छोटे-छोटे कंसेप्ट तो जे यह नीट के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं प्लस एक दो उस्पर सवाल ले रहे होंगे मातर तीन से पांच मिरिट क के अंदर तो अंते तक वीडियो को देखना यहां पर आप अपने प्लस 4 मार्क児श स्शूर का रहे होगे जी मेंस में-ंतो वर्णिर कैलिपर क्या होता है वह mean scale करते हो आप Number आप 15 cm वाला तो वहां पर आप एक डेश्मेल प्रेस तक मेजर कर सकते हैं 1.1, 1.5, 1.6 इस तरीके से से लेकिन अगर आप वर्नियर कैलिपर के यूज़ करते हो तो आप इसमें एक डेश्मेल प्रेस और आड़ करके भी मेजर कर सकते हो तो आपकी जाधा एक्कुरेसी आज़ सकते है वह वहाला स्केल है, इसके उपर यह वर्नियर स्केल यह लगा होता है यह यल्लोकललर का बाट आपको दिख रहा है सिस तरीके से main scale के starting में एक जो होता है और एक वर्णियर scale पे जो होता है इन दोनों jaws के बीच में आपको object फसता है जैसे ball अगर माली मेरा object है तो इस तरीके से हम दोनों jaws के बीच में object को फस आते है और फिर उसके बाद readings लेते हैं ठीक है, main scale पी एक division of conditions measure कर रहा है, upon number of divisions on main scale, ठीक है, जैसे मान लिए आपको main scale था, वो centimeter में calibrated है, ठीक है, तो यह one है, यह two है, यह three है, four है, तो एक main scale division आपका 1 centimeter measure कर रहा है, तो length of one main scale division क्या हो जाएगा, one centimeter, उसके बाद number of divisions on vernier scale, तो vernier scale जो आपको छोटा सा scale था, ऐसे करके जो उपर लगा हुआ था, यह जो आपका लगा हुआ था, इसके उपर भी यहाँ पर divisions calibrated होते हैं, तो यहाँ पर कितने divisions calibrated है, उससे हमें इसको divide कर देना है, तो 1 centimeter divide by 10, generally अगर आप देखोगे, तो 0.01 centimeter का vernier scale का least count आ रहा होता है, ठीक है, अब बढ़ जाते हैं आगे, तो आपको question में वैसे तो अगर वर्नियर constant दिया हुआ है, तो आप वो यूज करोगे, यह हम लोग यूज करते हैं, अगर नहीं दिया हुआ है, बढ़ जाते हैं, अब कैसे आप वर्नियर caliper को read करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर कहीं लगा रहा यहाँ तक आ रहा है, हमने starting से देखा इसको zero से, यहां तक आ रहा, यहा, इस point तक आ रहा है, तो क्या होगा, जो उसके left में main scale division है, वो तो हमारा main scale division होगे, सके left में шир much main scale division, one, this is your main scale reading , तो यह हमारा क्या जाएगा, main scale reading, इसके अलावा, फिर हमें इसका least count देख MOJT देखना नो 10, 10 divisions से, तो 0.01 cm जो जनली होता है, वही इसका list count है, ठीक है, तो हमने यहापे list count भी लिख लिया, इसके बाद हमें देखना है कि कौन सा division vernier scale पे, vernier scale पे, कौन सा ऐसा division है, जो main scale से coincide कर रहा है, मतलब यह देखो, जैसे आपने पहला division देखा, नहीं नहीं कर रहा है, जूसा नहीं कर रहा है, तीसा नहीं कर रहा है, आप आपको क्या करना है, main scale reading plus conciding division into least count, बस यह आप लिख दीजे और आपका, जो इसका length है, वो total लिख्या आ जाएगा, तो हम लोग कह सकते हैं कि total reading जो होता है, वो आपका, वो होता है, capital N, capital N क्या होता है, main scale reading, plus conciding division into vernier constant, तो इस तरीके से आप vernier scale की reading निकाल सकते हैं, सवाल ऐसी पूछा जाता है, कि मान लिए, vernier के left में 1 cm आया था, और vernier का 5th division है, वो main scale division से concide कर रहा है, तो आप यह बताएगे कि कितना distance object का, तो आप कि simply calculate कर सकते हो, कि main scale reading अगर 1 था, प्लस division मान लिए, 6 से division concide कर रहा, into least count of vernier, तो इस तरीके से आप क्या निकाल सकते हो, reading निकाल सकते हो, इसके अलावा हमारे पास क्या होता है, एक होती है, 0 error and 0 correction, ठीक है, दो अलगले चीज़ होती है, 0 error and 0 correction, क्या होता है, अब देखो है, हमें पता है, कोई चीज़ perfect है नहीं होती है, इस world में, ठ scale है, इसका 0 to 0 अगर आप लगाते हो, concide कर रहा है, बिल्कुल ही concide कर रहा है, तो कोई 0 error नहीं है, लेकिन most cases में ऐसा नहीं होता है, concide नहीं कर रहा होता है, उस case में हमारे पा 0 error आ जाती है, जैसे मान लिए आपका, मैंने 2 cases लिए हैं, ठीक है, देख सकते हैं, तो यह वाल varnier scale का 0 है, वो main scale के 0 से पीछे है, तो आपका क्या आ गया, negative 0 error आ गया, ठीक है, तो 0 error हम कैसे calculate करते है, 0 error कैसे calculate करते है, वही same, n, n क्या है, main scale reading to the left of the 0, यानि जो आपका varnier scale था, उससे left में main scale reading आई, यह कभी-कभी यह 1 से आगे निकल जाता है, तो left में क्या आ जाएगा फिर 1 हो जाएगा main scale पे, तो generally यह आपका 0 ही रहता है, तो यह 0, प्लस, प्लस, जो division आपका main scale से varnier का concide कर रहा है, जो division मालनी, यह division मालनी का concide कर रहा है, यह fifth division concide कर रहा है, तो यह n की value 5 हो जाएगी, into least count, या varnier constant, ठीक है, तो यह आपका 0 error निकल के आजाता है, 0.05 cm मा 0 error आपको sign के साथ कुछ करना है, यानि अगर आपका positive 0 error है, तो आप plus 0.06 करोगे, अगर आपका negative 0 error है, तो आप minus 0.06 करोगे, और उसके आगे minus लगा के आपका 0 correction बन जाएगा, और correct reading, गया होगी, जो आपने normal reading ली, उसमें आप 0 correction आड कर दीजे, तो आपकी बिलकुल correct reading लि आपके, खतम कर लेते वीडियो को, तिसे संकल जोरी, standing off.